नमस्कार यह प्रगठी मिनान पर चल रहा एक प्लास्टिक दी अंदर जितने भी आपके जो प्लास्टिक प्लास्टिक है उसको रो रीसाइकिल कप प्रोशस दिखाया गया इसके 10 वह वा उसका दीखाया गया है आफ्टर लोगो बंने hoatsęt नोगा इंका क्या है यह शौर्टिंग मिश्न है बएशी के लिए शौर्टिंग मेशीन बहुत ही बढ़िया है जैसे कि सब्सक्राइब कर ने का मिक्स औटों में टॉटमेट के बिया है अलग प्लास्टिक का अलग अलग एक वेल्व है इसको हम मिक्स करके कर देंगे तो क्या होता है उनका कोई मतलब इतना प्रॉपर यूटिलाइशन नहीं हो बात है जैसे यहां पे कही सारे प्लास्टिक होगे कुछ वेराइटी ब्रॉजर के अंदर शोग गया हुआ है और इसमें क् आपको मैं नॉर्मल प्रोसेस बता हुआ जैसे थोड़ी दर पहले आपने कॉन्वेयर वेल्ट देखे होंगे उस पे कही सारे प्लास्टिक मलब की फ्लो हो रहा है इसके लावा मैं आपको बीच में देखे एक पर दुबारा में यह क्या है मल्टिकेट मल्टिकेटेगरी है कर देते हैं यह मैं पहले आपको इनका वीजटिंग कर्ड एक बार सेयर कर दिया हूं इसके बद मैं सारा प्रोसेस दिखाऊंगा और यहां पर क्या है मैंने दो वीडियो को मिक्स किया हुआ है जिससे कि आपको यह आराम से पता लग जाएगी हमने जैसे कि शोर्टिंग कि किया शोर्टिंग के बाद में वह फिर दुबारा कौन सी मशीन में जाएंगे इसका भी मैंने दो कमपेनियों का वीडियो एक्चुली एड किया हुआ है इस पर्टिकुलरी सेक्शन में यह देखे मैं पहले आपका शोर्टिंग मशीन का आपको मैंने ब्रॉजर और शेयर क दिखा हुआ है रिजेक्शन इंडासेंस की वह रिजेक्ट नहीं होता है अब वहां पर बनने के लिए कटिंग ओले माशीन पर चले जाएंगे तो यह अभी क्या यह प्रोसेस चलते रहता है नौर्मेली मतलब कि हर एक टाइप के जितनी भी प्लास्टिक है यहां पर चाहे वह कलर के वाइज हो चाहे वह मेट्रेल वाइज हो सब अलग अलग तरीके से वह शोर्टिंग हो जाएंगे यह कुछ चार्ट इनोने डिस्प्ले कर रखा है जो कि मैं आपको शेयर कर रहा तो इस तरीके से यह बहुत मतलब कि वेलुएवल शोर्टिंग मशीन है कि देखा जाए तो मतलब कि हर एक चीज को आटोमेटिकली शोर्ट आउट कर देते हैं जिससे कि आगे जाके हमारे को क्या होता है ग्रेन्वेल्स तैयार करने के लिए असानी होता है और यह एक मशीन ग्रेनवेल्स बनाते हैं जैसे जोबी कचरा है उसका ग्रेनवेल बनाते जो पहले वाले मशीन थे वह सौर्टिंग मशीन थे अब यह क्या हो गया recycling machine हो गया हाला कि यह दूसरी company है इसलिए उन्होंने जो अपने हिसाब से यह demo देने के लिए जो भी हो product को इन्होंने यूज कर रखा है इसके मलब कि और आगे advance process सो करने के लिए यह recycling machine company है यह recycling machine हो गया आपका मलब जो कचड़ा हमने वहां से sorting करके लाया एक हिसाब से देखा जाए तो इस तरीके से इस वाले machine में डाला जाता है उसको granules में convert करने के लिए बैसिकली डिस इस अन recycling machine यह देखिए जितने भी product को डाला हमने कचड़े को डाला उनका इस तरीके से यह granules बनते हैं दाने बनते हैं जो कि हम आगे दाके फिर हम इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन में इसको डालते हैं किसी भी फॉर्म में convert करने के लिए सपोज हमें कोई भी आइटेम चाहिए हो चाहिए वह चेयर चाहिए हो और एगेन कोई प्रड़क्ट का डेमो डिया गया हुआ है और यह देखिए जितने भी कचड़ा कचड़े के बाद रिशाइक्ल में बना गेन्वेल गेन्वेल के बाद आएंगे वह आप पर इंजेक्शन मोलिंगे उसके बार उसमें बन गया यह कोई शूटके बन गया जैसे बना दिये औ कुछ प्रड़क्ट है जो की आपको यहां पर डिस्प्ले डेमो डिया गया हुआ है इसके अलाव में आपको एगेन्ट दूसरी साइट से में इनका मशीन को मैं आपको सो कर रहा हूं इसके बार में इनका जो भी ब्रॉजर होगा विजनेस कार्ड होगा जो भी होगा वह मै एक हिसाब से देखा जाये तो मतलब कि बहुत ही बढ़िया हो गया इन्हें कंबिनेंट वेए वी कन शॉर्ट आउट इचन एवरी माटरिल इन डिफरेंट केटेगरी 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 एन रिशेकिल डेम तो कंवर्ट इन अनेडर फॉर्म फॉर आवर फॉर्डर यू आ रहा हूं मैं आपको यह जैसे नॉर्मली पबिक प्लाव पार्क या अपने घरों के बाहर रख सकते हैं यह टोटेल हंड्रेट एन वन पर्सेंट से मनलब के रिशाइक्ल प्रडक्स प्रडक्स से बनाया गया हुआ हुआ है जो भी प्लास्टिक के रिशाइक्ल प्रडक् से घर के बाहर हो कहीं भी हम इसको बारी सोगारा से इंचे इतना या इतना दिक्कत होने वाली है निया जैसे लगकरों को नॉर्मली होते एकदम से बहुत बहुत थैंक्यू ओ वाचिंग मैं वीडियो सी यू इन अगेन